अब पुलिस ने सैफ की भी जांच करनी शुरू की, उसके बारे में इंक्वायरी करना शुरू किया, क्योंकि उसकी एलिबाई में बहुत सारे झोल थे। जैसा कि उसने बताया कि मैं घर के बाहर खड़ा रहा, फिर मैं किसी फ्रेंड को ढूंढने चला गया, फिर ढूंढने के बाद मैं फिर वापस लौटा। तो उसकी एलिबाई पुलिस को शुरू से ही हज़म नहीं हो रही थी और जहाँ तक मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी एलिबाई हजम नहीं हो रही होगी, क्योंकि आप लोग क्राइम सीरियल्स देखते हैं, क्राइम के शोज़ और भी देखते होंगे मेरे चैनल के अलावा, और आपको भी पता है कि एलिबाई बिल्कुल भी सटीक नहीं हो सकती इतने बड़े क्राइम के लिए। सैफ की उसके दोस्त सैम के साथ सीसीटीवी फुटेज थी रात को आठ बजे से लेकर रात के ग्यारह बजे तक की। सैम ने पुलिस को बताया कि जब हम लोग साथ थे तो सैफ ठीक से खाना नहीं खा रहा था, क्योंकि शायद वो उस घटना से रिकवर हो रहा था जो कि कुछ दिन पहले हुई थी। कुछ दिन पहले ये घटना हुई थी, सैफ और उसकी माँ दोनों को ही भयंकर फूड पॉइजनिंग हो गई थी, लेकिन जो उसकी माँ को फूड पॉइजनिंग हुई थी वो और भी ज़्यादा ख़तरनाक थी और उसकी माँ को तो हॉस्पिटल में एडमिट भी करना पड़ा था। वो रात भर हॉस्पिटल में रही और किसी तरह फिर वो ठीक हुई और फिर अपने घर वापस आई थी। सैफ बार बार सैम से उसका फ़ोन भी बोरो कर रहा था। उसने सैम को बताया कि मेरे घर का फ़ोन बहुत ज़्यादा इंगेज़ आ रहा है, जब भी मैं फ़ोन कर रहा हूँ बार बार इंगेज़ आ रहा है, तो मैं तुम्हारे फ़ोन से फ़ोन करके देखता हूँ। और हर पंद्रह मिनट में वो अपने घर में फ़ोन कर रहा था। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि सैफ के पास एक अलग तरीके की दिखने वाली ग्रीन कलर की कार थी जो उसके पेरेंट्स ने उसे गिफ्ट की थी। बाद में टेडी के कलीग ने बताया कि मैं कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट देने के लिए इनके घर में गया था चार दस से चार तीस के बीच, जबकि क्लॉडिया का उसी समय मर्डर हो रहा होगा अंदर या हो चुका होगा। उस समय ये इनके घर पर गया था, लेकिन उस समय घर पर शायद कोई भी नहीं था। इसने बेल वगैरह बजाई लेकिन किसी ने भी दरवाज़ा नहीं खोला। लेकिन इस कलीग को अच्छी तरीके से याद था कि उस घर में एक ग्रीन कलर की फोर्ड फेस्टिवा कार खड़ी हुई थी, क्योंकि वो अलग तरीके की दिखती थी, इसलिए उसे अच्छी तरीके से याद था कि वो कार वहाँ पर थी। सैफ की आंटी एमिली ल्यूना करीब उस घर में छः बजे आई थी अपनी बहन से मिलने के लिए। वो अपने बेटे को पिकअप करके स्कूल से अपने घर की तरफ जा रही थी, रास्ते में ही इनका घर पड़ता था। तो एमिली ने सोचा कि मैं अपनी सिस्टर से मिल लेती हूँ, थोड़ी देर उसके साथ स्पेंड कर लूँगी। जब एमिली इनके घर के अंदर गई तो उसने पाया कि घर में कोई भी शायद नहीं था, क्योंकि अंदर कोई भी मूवमेंट नहीं हो रहा था, कोई भी लाइट्स ऑन नहीं थी और बहुत ज़्यादा सन्नाटा छाया हुआ था। तो इसे लगा कि शायद घर में कोई भी नहीं था। उस समय मैंने आपको बताया कि करीब छः बजे थे और सैफ ने बताया था कि छः बजे वो अपने घर के बाहर खड़ा था, अपनी कार में बैठा था और बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी, इसलिए वो अंदर नहीं गया था भीगने के डर से। कुछ देर तक वो बाहर ही खड़ा रहा और बाद में अपने किसी अननोन फ्रेंड को ढूंढने के लिए चला गया था, जिसका उसके पास ना फ़ोन नंबर था और ना ही एड्रेस। लेकिन एमिली जो कि उसकी आंटी थी, उसने ये बताया कि जब मैं इनके घर में गई उस समय छः बजे थे और सैफ की गाड़ी सच में ही बाहर खड़ी थी, लेकिन उसे अच्छी तरीके से याद था कि गाड़ी में कोई भी नहीं था और वो गाड़ी खाली थी। और उसे ये भी याद था कि उस समय बिल्कुल भी बारिश नहीं हो रही थी। ये उसे अच्छी तरीके से इसलिए याद था क्योंकि उसने अपने बेटे और अपने लिए अम्ब्रेला उस दिन नहीं निकाली थी। उस समय कुछ मिनटों में जबकि वो अपने बेटे को लेने गई, लेने के बाद वो अपने घर वापस गई, उस बीच में बारिश रुकी हुई थी थोड़ी देर के लिए।
एमिली अंदर गई, उसने फ्रंट डोर पर जाकर बेल बजाई और रुक रुक के करीब पाँच मिनट तक बेल बजाती रही, लेकिन किसी ने भी दरवाज़ा नहीं खोला। मेन डोर के बगल में ही एक विंडो थी, उसने विंडो से अंदर झांकने की कोशिश की, थोड़ा सा होल था, उससे अंदर झांका तो उसने देखा कि शायद अंदर कोई व्यक्ति उसे नज़र आया जिसने एक जैकेट पहनी हुई थी और एक बेसबॉल कैप लगाई हुई थी। लेकिन बाद में उसके बेटे ने कहा कि अंदर कोई भी नहीं है और शायद ये कोट हैंगर है, यानी कि आपने देखा होगा फ़ॉरेन में कि आप घर, किसी के घर जाते हैं तो आप कोट उतार कर एक हैंगर में टांग देते हैं और अपनी कैप भी वहाँ पर टांग देते हैं। तो उसके बेटे ने कहा कि शायद ये वही है और वो ठीक से क्योंकि दिख नहीं रहा था, इसलिए एमिली ने भी मान लिया कि अंदर कोई भी नहीं है और वहाँ से चली गई। लेकिन वो पूरी तरह से अभी वहाँ से गई नहीं थी। उसे लगा कि मैं साइड के दरवाजे से जाकर वहाँ पर नॉक करती हूँ, क्योंकि बहुत अजीब सी बात थी कि ये तीनों के तीनों एक साथ कहीं चले गए थे, क्योंकि इस समय उनके यहाँ से जाने का टाइम नहीं बल्कि काम से घर आने का टाइम होता था। तो वो साइड के दरवाजे के लिए बाहर से घूम कर जाने लगी, लेकिन अचानक से ही उसको बहुत ही अनईजी फीलिंग आने लगी अपने मन में। उसके बाद उसने अपने बेटे को लिया, अपनी कार में बैठी और वहाँ से चली गई, क्योंकि उसे ठीक सा नहीं लग रहा था। ये तो नहीं लग रहा था कि अंदर कोई घटना हो गई है, लेकिन पता नहीं क्यों उसे अजीब सा लगा और वो वहाँ से चली गई। पुलिस को ये भी थोड़ा सा वियर्ड लगा था कि उस दिन, जिस दिन इसके माँ बाप की हत्या हुई थी, उस दिन सैफ बहुत ज़्यादा बुरी तरह रो रहा था, चिल्ला रहा था, बार बार पुलिस को फ़ोन कर रहा था, पड़ोसियों को बुला रहा था और बुरी तरह से अपने फेस पर हाथ रखकर कभी ज़मीन पर गिरकर रो रहा था, लेकिन उसके आँख में एक सिंगल आँसू भी नहीं था, चाहे वो कितनी भी एक्टिंग कर ले, लेकिन शायद वो रोने की सिर्फ एक्टिंग ही कर रहा था, उसे अपने माँ बाप के मरने का कोई भी दुख नहीं था, क्योंकि उसकी आँख से एक भी आँसू नहीं गिरा था। उसने अपने पड़ोसियों से ये भी कहा था कि मैं अपने माँ बाप को सीपीआर देने अंदर जा रहा हूँ, लेकिन बाद में पुलिस ने नोटिस किया था कि उसने जो कपड़े पहने हुए थे उसमें बहुत ही थोड़ा सा खून लगा था, थोड़ा सा उसके जूते पर लगा था, थोड़ा सा उसकी जीन्स पर लगा था और बहुत थोड़ा सा खून ही उसकी स्लीव्स पर लगा था। वहाँ पर इतना ज़्यादा ब्लड था कि अगर वो सीपीआर देने की कोशिश करता, थोड़ी सी भी कोशिश करता, पास भी जाता तो उसके सारे के सारे कपड़े खून में भीग जाते। लेकिन इसके लिए सैफ ने पुलिस को ये सफाई दी थी कि उस दिन बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी, जब आप लोग आ गए थे पुलिस वाले तब भी बारिश हो रही थी, मैं बार बार अंदर बाहर जा रहा था और इसी कारण बरसात में मेरे सारे कपड़े धुल गए और साथ ही उसमें लगा ब्लड भी बह गया। सैफ की जैकेट की स्लीव पर कुछ नीला पेंट लगा हुआ था, वैसा ही नीला पेंट जो कि उसकी हॉल की दीवारों पर लिखी हुई स्पीच से मेल खाता था। वहाँ पर लिखा था कि तुम लोग एशियन हो, यहाँ से चले जाओ, उसी तरह का जो ब्लू पेंट था वो इसकी स्लीव से भी मिला, जो उस पेंट से काफ़ी हद तक मैच कर रहा था। बाद में तलाशी करने पर सैफ की वार्डरोब की ड्रॉर से एक यूके साइज़ सेवन का human brand running laceless shoes का बॉक्स भी मिला। आपको याद होगा कि इसके घर में बहुत सारे शू प्रिंट मिले थे जो कि इसी ब्रांड के शूज़ के थे और वो शूज़ कहीं भी बाद में मिले नहीं थे और अब उसका बॉक्स इसकी अलमारी से मिला।
सैफ ने पुलिस को बताया कि ये मेरे शूज़ नहीं हैं, ये मेरे फादर ने मेरे किसी कज़िन जो कि फ़िलीपींस में रहता है उसके लिए ख़रीदे थे और उसको भेज दिए होंगे। तो ये भी बहुत अजीब सी बात थी कि अगर आप किसी के लिए शूज़ ख़रीदोगे तो उसे आप विद बॉक्स भेजेंगे या विदाउट बॉक्स भेजेंगे। ऑब्वियसली आप बॉक्स के साथ ही भेजेंगे, लेकिन ये बॉक्स इसके कमरे में पता नहीं क्यों इसकी अलमारी में पड़ा था और इसने पता नहीं क्यों इसे इतना ज़्यादा संभाल कर अपनी अलमारी में रखा हुआ था। सैफ के फ्रेंड सैम ने बताया कि सैफ हमेशा अपनी कार की डिक्की में एक बेसबॉल बैट रखता था अपनी सेफ्टी के लिए, और जब पुलिस ने चेक किया तो वो बेसबॉल बैट वहाँ से गायब था और उसकी सैफ कोई भी सफाई नहीं दे पाया कि वो कहाँ चला गया। उसने कहा कि मुझे नहीं पता कि वो कहाँ चला गया। पुलिस को उस पर बहुत ज़्यादा शक हो गया था, लेकिन अभी भी ये सारे सबूत इसके खिलाफ काफ़ी नहीं थे। अभी पुलिस को और ज़्यादा मेहनत करनी थी। पुलिस ने सैफ से कहा कि अब तुम फिर से पुलिस स्टेशन आओ और दोबारा से 10 जुलाई की रात को क्या-क्या हुआ था ये सब आप रीएक्ट करके दिखाओ, यानी कि दोबारा से वो सारा महसूस करके कि उस दिन तुम वहाँ पर हो, तुमने कैसे रिएक्ट किया, ये सब कुछ करके दिखाओ। तो वहाँ पहुँचा, लेकिन पुलिस को उसे देखकर बिल्कुल भी नहीं लगा कि वो डिस्ट्रेस्ड है या परेशान है या दुखी है। वो बिल्कुल काम था, कूल था और आराम से सब कुछ रीप्ले करके दिखा रहा था। पुलिस ने यह भी कहा कि जो दो लोग वहाँ से भागे थे वो कैसे भागे ये भी करके दिखाओ। वो उसके घर गए और वो पीछे के दरवाजे से निकल कर भागे और फिर पीछे के दरवाजे से ही निकल कर सैफ भी उनके पीछे जब भागा होगा तो वो उसको शायद नज़र भी नहीं आए होंगे, क्योंकि पीछे के दरवाजे से निकलने के बाद कुछ इस तरह का सीन था कि ये उनके पीछे बहुत दूर तक भागेगा तभी शायद वो उसको दिखेंगे, नहीं तो वो उसको नज़र नहीं आ सकते थे। यानी कि एक तरह का झूठ था। और जब उन्होंने दोबारा से एक्ट करके देखा तो वो ये सब चीज़ें समझ गए। फिर पुलिस ने उसके फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ को इंटरव्यू करना एक एक करके शुरू किया। जितने भी रिश्तेदार थे उनको एक एक करके पूछना शुरू किया कि सैफ किस तरीके का व्यक्ति है। ज़्यादातर दोस्तों और रिश्तेदारों ने ये बताया कि वो एक पैथोलॉजिकल लायर है, यानी कि वो एक बहुत ही झूठा व्यक्ति है जो पता नहीं क्यों झूठ बोलता है, अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए वो बहुत ज़्यादा झूठ बोलता था। उसने इन सबको तरह तरह की क्रेजी स्टोरीज सुना रखी थी। उसने कभी किसी को कह रखा था कि वो ताइक्वांडो में एक्सपर्ट है, किसी को कहा था कि वो चुपचाप एक सिक्योरिटी एजेंसी चलाता है, किसी को उसने ये बताया था कि मैं एक वर्ल्ड चैम्पियन किक बॉक्सर हूँ, किसी को बताया था कि मैं फ़िज़िकल ट्रेनर हूँ, किसी को बताया था कि मैं लॉयर हूँ, किसी को उसने ये भी बताया था कि मेरी बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी है, और ये भी बताया था कि मुझे बार बार न्यूयॉर्क जाना पड़ता है अपनी मीटिंग्स करने के लिए, मैं इतना बड़ा अमीर आदमी हूँ। उसने ये भी कहा था कि मैं एक बॉय बैंड का मैनेजर हूँ, मैं एक म्यूज़िक प्रोड्यूसर हूँ। उसने अपने आप को मॉडलिंग एजेंट भी बता रखा था और उसने यहाँ तक झूठ बोल रखे थे कि मेरी एक मॉडलिंग एजेंसी भी है।
उसने कई लोगों को ये बता रखा था कि मुझे कैंसर है। बाद में उसने ये झूठी स्टोरी गढ़ी कि मैं कैंसर से लड़कर जीत चुका हूँ और अब मैं उससे उबर रहा हूँ धीरे धीरे। ये भी पता चला कि जो उसका फ़ैन पेज था, जो कि उसकी फ्रेंड डेजी डियाज चलाती थी। चलिए अब आप खुद ही सोचिए कि वो फ़ैन पेज कौन चला रहा होगा। हम्म, आपने सही सोचा है, वो फ़ैन पेज कोई डेजी डियाज नाम की लड़की नहीं चला रही थी, बल्कि अपना फ़ैन पेज ये खुद ही चला रहा था। इसके एक रिश्तेदार ने बताया कि एक बार इसने हमारे घर में आकर मेरे वॉलेट से पैसे भी चुरा लिए थे और जब मैंने इसके पेरेंट्स से शिकायत की तो वो नाराज़ तो हुए, लेकिन ज़्यादा उन्हें आश्चर्य नहीं हुआ, क्योंकि उनको भी शक था कि उनका बेटा उनके पर्सेस से पैसे चुराया करता था। पुलिस को ये भी पता चला कि मर्डर के टाइम से कुछ समय पहले से उसके अपने पेरेंट्स के साथ रिलेशन अच्छे नहीं चल रहे थे। बहन के साथ मैंने आपको बताया था कि उसकी लड़ाई हो ही चुकी थी। पेरेंट्स भी उसे बार बार धमकी देते थे कि हम तुम्हारी कार ले लेंगे, हम तुम्हें बेदखल कर देंगे, तो इस तरह से उनके बीच में काफ़ी तनाव चल रहा था। सैफ को पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से पंद्रह हज़ार डॉलर भी मिले थे, जो कि विक्टिम्स ऑफ क्राइम कंपनसेशन का हिस्सा थे। फॉरेन में ऐसा होता है कि अगर भाई आपके पेरेंट्स की डेथ हुई है, आप अपना खर्चा कैसे चलाएंगे, इसलिए आपको कंपनसेशन दिया जाता है। और ये पैसा उसके माँ बाप के फ्यूनरल के लिए भी उसे दिया गया था। लेकिन अब वो आराम से अपनी माँ की कार ड्राइव कर रहा था और ये पैसा फूंक रहा था, उड़ा रहा था और मस्ती कर रहा था। सैफ बार बार कह रहा था कि उसके पिता को फिलीपींस से धमकियां मिलती थीं उसे मारने के लिए, जो वो प्रॉपर्टी बेच रहे थे उससे संबंधित। और ऐसा टेडी के एक कलीग ने भी बताया था कि हाँ ऐसा था, उसे धमकियां मिलती थीं, लेकिन टेडी ज़्यादा चिंतित नहीं था क्योंकि वो फिलीपींस से धमकियां मिल रही थी और अब वो ऑस्ट्रेलिया में सेफ था। लेकिन सैफ पुलिस से बार बार यही कह रहा था कि फ़िलीपींस से आकर किसी ने मार दिया है और अभी भी मुझे धमकियां मिल रही हैं। कुछ दिनों बाद अगस्त 2001 में, यानी कि एक महीने बाद ही वो पुलिस के पास गया। उसने एक ईमेल की कॉपी दिखाई उन्हें और कहा कि मुझे ये धमकी भरा ईमेल भेजा गया है और ये ईमेल फ़िलीपींस से उसे भेजा गया था कि हमने तुम्हारे पेरेंट्स को मार दिया और अब हम तुम्हें भी मार देंगे। पुलिस ने सैफ के कंप्यूटर की तलाशी ली और पाया कि ये जो ईमेल है इसके ड्राफ्ट इसके कंप्यूटर में मौजूद थे, यानी कि इतना बड़ा बेवकूफ़ था कि इसने ईमेल के ड्राफ्ट भी डिलीट नहीं किए थे और अपने ही कंप्यूटर से अपने आप को ईमेल भेजी थी, जो कि आसानी से पकड़ में आई जाती। और ऐसे ही हुआ, इसकी ईमेल पकड़ में पुलिस के आ गई और वो समझ गई कि ये झूठ बोल रहा है। अगस्त 2001 में, यानी कि अपने माँ बाप के मर्डर से करीब दो तीन महीने बाद ही इसने अपनी आंट को फ़ोन किया जो कि फ़िलीपींस में रहती थी और इसके पूरी जायदाद की देखरेख करती थी। उन्हें बताया कि मुझे ब्रेन ट्यूमर है और मुझे उसका इलाज करवाना है, ऑपरेशन कराना है और उसके लिए मुझे one hundred ninety thousand dollars की ज़रूरत है। उसे पता था कि मेरे पेरेंट्स की प्रॉपर्टी की देखभाल करती हैं और शायद मुझे भेज देंगी पैसा, लेकिन उसकी आंटी ने ऐसा नहीं किया। उन्होंने साफ मना कर दिया पे करने के लिए और वो पुलिस के पास चली गई। अक्टूबर 2001 में इसने अपने माँ की कार बेच दी, अपने पिता की कार बेच दी, अपनी कार बेच दी और अपने माँ की ज्वेलरी भी बेच दी 88,000 डॉलर्स के लिए।
उसके बाद उसने 175,000 डॉलर की एक कार लेक्सस खरीदने के लिए 5000 डॉलर जमा भी कर दिए। वो वो कार खरीदना चाहता था अपने माँ बाप की मौत के सिर्फ तीन चार महीने के बाद ही। उसने कार कंपनी से कहा था कि मुझे जल्दी इनहेरिटेंस मिलने वाला है, अपने माँ बाप की जायदाद मिलने वाली है और मैं बाकी का उस समय पे कर दूंगा। लेकिन ऑब्वियसली उसे इनहेरिटेंस इतनी जल्दी मिलने नहीं वाली थी, मिली भी नहीं और उसका ये पैसा भी डूब गया, पाँच हज़ार डॉलर जो उसने जमा किए थे उस कार को पाने के लिए, और वो कार भी उसको कभी भी नहीं मिली। उसके बदले उसने एक थोड़ी सी सस्ती कार खरीद ली। उसमें उसने फिर से एक पर्सनलाइज्ड नंबर प्लेट लगाई जिसमें टी एल सी एस लिखा था, जो कि उसके फैमिली मेम्बर्स के नाम के इनिशियल्स थे, Teddy, Lovia, Claudine and Saif. उसकी माँ का नाम मैरी के अलावा लेविया भी था। वो एक नए अपार्टमेंट में भी शिफ्ट कर गया। अपने पेरेंट्स के घर का फर्नीचर वो उस नए अपार्टमेंट में ले गया, वहाँ रहने लगा और वहाँ का सारा खर्चा और रेंट उसके फैमिली मेम्बर्स देते थे जो उसके रिश्तेदार थे। उन्होंने इन रिश्तेदारों को बता रखा था कि पुलिस ने मुझे कहा है कि वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करना है पुराने घर में, इसलिए मुझे नए घर में जाने को कहा है और साथ ही ये भी कहा है कि मेरी ज़िंदगी ख़तरे में है, मुझे भी कोई मार सकता है, इसलिए मैं कहीं और छुप के रहूँ। उसके रिश्तेदारों ने उसके इस झूठ पर भी भरोसा कर लिया, उसका रेंट देते रहे, लेकिन ये एक बहुत बड़ा झूठ था। जनवरी 2002 तक सैफ थोड़ा थोड़ा समझ गया था कि पुलिस को उसके बयानों पर यकीन नहीं है, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि पुलिस को उस पर कितना ज़्यादा शक है। पुलिस उसके सारे कॉल्स को सुन भी रही थी और उनको रिकॉर्ड भी कर रही थी। पुलिस ने उसके साथ एक अंडर कवर एजेंट भी लगा रखा था। एक अंडर कवर ऑफिसर उसे कॉफ़ी शॉप में मिला, उसने सैफ के कपड़ों की तारीफ़ की और उसके साथ दोस्ती कर ली। उस ऑफिसर ने सैफ को कहा कि मैं एक गैंग का मेंबर हूँ, तो सैफ ने उससे कहा कि मैं भी एक गैंग का मेंबर हूँ और मेरे गैंग का नाम है वाइट ड्रैगन्स। सैफ ने अपने फैमिली मेम्बर्स की डेथ के बारे में भी इस ऑफिसर को सब कुछ बताया और उनका बिल्कुल एग्जैक्ट समय भी बताया कि उनकी कब कब डेथ हुई थी, जबकि पुलिस ने अभी तक ये सारी बातें सैफ को भी नहीं बताई थी। 10 जनवरी 2002 में उसने अपने एक फ्रेंड को फ़ोन किया और उसे कहा कि शायद पुलिस को मेरी पुरानी एलिबाई पर यकीन नहीं है और अब मैं एक नई एलिबाई पेश करने वाला हूँ जो कि पुलिस को पूरा यकीन दिला देगी कि मैं इनोसेंट हूँ। उसे नहीं पता था कि ये सारी कॉल्स उसकी रिकॉर्ड की जा रही हैं। जब पुलिस ने उसको दोबारा पुलिस स्टेशन बुलाकर ये सारी पूछताछ की, उसको दोबारा कड़ाई से पूछताछ की, उन्होंने ये तो नहीं बताया कि तुम्हारी कॉल रिकॉर्ड हो रही है, लेकिन उन्होंने दोबारा से उसकी एलिबाई बताने के लिए कहा। तो उसने कहा कि हाँ, मेरी जो पुरानी एलिबाई थी वो झूठी थी और अब मैं आपको सच बताने वाला हूँ। तो पुलिस ने कहा कि ठीक है, बताओ क्या सच है। तो उसने कहा कि मैं उस दिन शाम को चार बजे तक अपने घर आ गया था, ये सच है, अपने पिता के ऑफिस से लौट आया था, लेकिन मैं उस दिन अपने घर में अपनी गाड़ी खड़ी करके एक रेड लाइट एरिया में चला गया था। मैं नहीं चाहता था कि उस एरिया में कोई भी मेरी कार को पहचाने, इसलिए मैं उस कार को अपने घर में ही छोड़ गया था। इसीलिए जब मेरे फादर का कलीग वगैरह आए होंगे, लोग आए होंगे, उन्होंने मेरी कार को मेरे घर में देखा होगा। मैं वहाँ से एक पेट्रोल स्टेशन पर गया, वहाँ से मैंने एक टैक्सी ली और उसके बाद रेड लाइट एरिया में चला गया था।
उसने बताया कि वहाँ से लौटकर मैं अपने घर आया, एक टैक्सी में बैठकर आया ऑब्वियसली। उसके बाद मैंने अपनी कार उठाई, मैं अंदर नहीं गया, मैंने अपनी कार उठाई और उसके बाद अपने दोस्त सैम को लेने के लिए चला गया। पुलिस को उसके कॉल रिकॉर्ड में एक टैक्सी ड्राइवर का नंबर भी मिला, तो उन्होंने उस टैक्सी ड्राइवर से कांटेक्ट किया और उससे पूछा कि क्या तुमने इसको एक रेड लाइट एरिया में छोड़ा था? तो तुरंत बोला कि हाँ हाँ मैंने तो इसको छोड़ा था। तब पुलिस ने टैक्सी ड्राइवर को बोला कि बहुत सोच समझ के बयान दो, क्योंकि ये सारे जो बयान हो रहे हैं, पूछताछ हो रही है, ये एक मर्डर केस के लिए हो रही है और तुम भी इसमें फंस जाओगे। तब टैक्सी ड्राइवर ने सच बोला और बताया कि इसने मुझे अभी कुछ दिन पहले ही कांटेक्ट किया था और झूठ बोलने के लिए पचास डॉलर देने के लिए कहा था और कहा था कि छोटी मोटी बात है, कोई सीरियस क्राइम नहीं है, इसलिए मैंने इसके लिए झूठ बोल दिया था। थर्टीएथ मई 2002 में सैफ ने पुलिस को बताया कि उसके अपार्टमेंट में जिसमें वो रहता है उसमें कोई ज़बरदस्ती घुसा था और उसके अपार्टमेंट में ब्रेक इन हुआ है। उसने पुलिस को ये भी बताया कि मुझे दो धमकी भरी ईमेल्स भी मिली हैं जिससे मुझे बहुत ज़्यादा अब खतरा महसूस हो रहा है। ना तो उसके अपार्टमेंट में ज़बरदस्ती घुसने के कोई निशान थे, कोई ऐसा एविडेंस पुलिस को नहीं मिला। और जब उन्होंने उस दो ईमेल्स के स्रोत को ढूंढा तो वो एक इंटरनेट कैफ़े से भेजा गया था, लेकिन जब पुलिस ने वहाँ जांच की तो वहाँ कोई भी सीसीटीवी नहीं लगा था, इसलिए पता नहीं चल पाया कि वो ईमेल्स किसने की हैं। सैफ जब भी रिपोर्टर से कांटेक्ट में आता था, वो रिपोर्टर से कहता था कि मैं तुम्हें इंटरव्यू दूंगा लेकिन इसके बदले मुझे पैसा चाहिए। रिपोर्टर्स को भी बहुत अजीब सा लगता था कि ये अपने मरे हुए फैमिली मेम्बर्स के लिए बताने के लिए भी पैसा चार्ज कर रहा है और धीरे धीरे सैफ को भी लगा कि शायद ये अजीब सा लगता होगा, इसलिए उसने कारा लॉरेंस, जो कि डेली टेलीग्राफ की एक रिपोर्टर थी, उसको इंटरव्यू देने के लिए एग्री हो गया। इस इंटरव्यू में उसने बताया कि मेरे अपार्टमेंट में भी कोई ज़बरदस्ती घुस गया था और मुझे ऐसा लगता है कि जो मेरे अपार्टमेंट में घुसा उसने ही मेरी फैमिली की हत्या की है। उस इंटरव्यू के बाद रात को साढ़े आठ बजे यह अपने घर के पास एक गटर के पास पड़ा हुआ पाया गया। उसके पास ही एक प्लास्टिक बैग भी पड़ा हुआ था। लोगों ने उसे हॉस्पिटल पहुंचाया। हॉस्पिटल में जाके वो कहने लगा, मैं कहाँ हूँ, मैं कौन हूँ, हिंदी फिल्मों की तरह वो वहाँ पर नाटक करने लगा। बाद में पुलिस आई, उसे क्वेश्चन किया कि क्या हो गया, तो उसने बताया कि मैं चलता हुआ अपने घर की तरफ जा रहा था, वॉक करता हुआ, तभी अचानक से वहाँ पे एक कार रुकी, उसने मुझे अपनी कार में खींच लिया। बिल्कुल फिल्मी सीन वो बताने लगा। उन्होंने मेरे चेहरे पर प्लास्टिक चढ़ा दी, मुझे मारने की कोशिश की और ये भी कहा कि अगर तुम हमारे बारे में कुछ भी बात करोगे, रिपोर्टर से बात करोगे तो हम तुम्हें मार देंगे। और उसने मुझे तरह तरह की धमकियाँ दी। सबसे ज़्यादा धमकियाँ उसने मुझे मेरी ग्रैंड माँ के लिए दी और कहा कि हम उन्हें मार देंगे। उसने ये भी बताया कि बाद में उन्होंने मेरे सिर पर लकड़ी से वार किया, उसके बाद मुझे वहाँ पर फेंक गए, लेकिन डॉक्टर्स को उसके सिर पर और कहीं भी शरीर पर भी कोई घाव के निशान नज़र नहीं आए, जो कि ऐसा लगता उसे देखकर कि इसके सिर पर लकड़ी से मारा गया है या इसे ज़बरदस्ती खींचा गया है या ऐसा कुछ भी। पुलिस को तो पता ही था कि ये झूठ बोल रहा है और अब उन्हें सैफ की ग्रैंड मदर की सेफ्टी की भी चिंता होने लगी, क्योंकि उन्हें शक था कि इसने अपने तीनों फैमिली मेम्बर्स को तो मार ही दिया है, कहीं ये अपनी ग्रैंड मदर को भी कुछ ना कर दे, क्योंकि अब वो ये कह रहा है कि उन्होंने उसकी ग्रैंड मदर के लिए भी धमकी दी है और उन्हें पता था कि वो सब काल्पनिक लोग हैं और ये सारे कांड खुद ही कर रहा है।
तेरह जून 2002 को पुलिस ने उसके अपार्टमेंट को सर्च किया और उसके बाद उसे गिरफ़्तार भी कर लिया। तीन मर्डर्स के उस पर चार्ज लगाए गए। उसने नॉट गिल्टी प्लीड किया, लेकिन उसकी बेल रिफ्यूज़ कर दी गई। उसने अपने पेरेंट्स की प्रॉपर्टी को भी एक्सेस करने की कोशिश की अपने लॉयर का खर्चा भरने के लिए, लेकिन वो इसमें नाकामयाब रहा। अप्रैल 2004 में उसका ट्रायल स्टार्ट हुआ। ट्रायल में पता चला कि वो कई महीनों से प्लानिंग कर रहा था अपनी फैमिली को मारने के लिए। उसने पहले ये सोचा था कि मैं अपनी फैमिली को पॉइजन देकर मारूँगा। पुलिस ने उसका कंप्यूटर कब्जे में ले लिया था और उसकी सर्च हिस्ट्री में उन्होंने देखा कि उसने बहुत ही अजीब अजीब तरीके की सर्चेस की हुई हैं। उसने पॉइजन्स के बारे में भी सर्च किया था। ये भी सर्च किया था कि ऐसा कौन सा पॉइजन है जो हम आसानी से खाने में मिलाकर दे सकते हैं और किसी को भी पता नहीं चलेगा। उसने दो प्रकार के जहरीले सीड्स भी ऑर्डर किए थे। उनमें से एक था कैस्टर ऑयल सीड, जो कि अगर खा लिया जाए तो फिर जहरीला साबित होता है। ये इसने ऑनलाइन मंगाया था और अर्ली जुलाई 2001 में ही उसको डिलीवर हुआ था। सैफ ने साफ मना कर दिया कि मैंने कोई सर्चेज नहीं की थी, टैडी ने सर्चेस की होंगी, मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता। पुलिस को बाद में सैफ की मेज के नीचे से टेप से चिपकाया हुआ एक क्लियर लिक्विड मिला, जो कि उसने एक शीशी में पैक करके अपनी मेज के नीचे टेप से चिपकाया हुआ था उसे छुपाने के लिए। जांच करने पर पता चला कि जो उसने सीड्स मंगाए थे उन्हीं का ये ऑयल था और उसको कंज्यूम करने से डेथ भी हो सकती थी। जैसा कि आपको मैंने इसी स्टोरी में पहले भी बताया कि सैफ को और उसकी माँ मैरी को एक बार फूड पॉइजनिंग के लिए हॉस्पिटलाइज भी किया गया था। उसकी माँ को ज़्यादा सीवियर था ये फूड पॉइजनिंग और उसके बाद उसकी माँ को ये लगा था कि शायद मैंने कोई अंडर कुक्ड फूड खा लिया होगा, कच्चा वच्चा खाना खा लिया होगा और शायद इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है। और सैफ ने भी तुरंत हाँ में हाँ मिला दी कि हाँ हाँ मुझे भी अनवेल लग रहा है, मुझे भी अनईजी लग रहा है। और जब दोनों की तबीयत बिगड़ी तो यही माना गया कि घर में कुछ ऐसा इन लोगों ने खा लिया होगा कि घर में दो लोगों की तबीयत ख़राब हो गई, इसलिए एक कॉमन रीज़न समझा गया कि खाने में कुछ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम रही होगी। फिर उसकी माँ को ओवरनाइट वहाँ पर रखा गया और बाद में छोड़ दिया गया था। अब ये माना जा रहा है कि शायद उसने अपनी माँ को पॉइजन देने की कोशिश की होगी, लेकिन वो उसमें फेल हुआ, इसलिए उसने फिर बाद में अलग तरीके से मर्डर करने का सोचा। ट्रायल में धीरे धीरे सामने आया कि मर्डर वाले दिन यानी कि 10 जुलाई 2001 को सैफ पहले अपने पिता के ऑफिस गया यूनिवर्सिटी से, वहाँ पर उसने काम निपटाया और उसके बाद चार दस से चार तीस के बीच ये अपने घर लौटा। पहले ये अपनी सिस्टर क्लॉडिया के कमरे में गया। उस समय उसकी बहन क्लॉडिया घर में अकेली थी और पढ़ाई कर रही थी। ये ऊपर गया बेसबॉल बैट लेकर और एक चाकू लेकर। उसने बहुत ज़्यादा गुस्से से अपनी बहन पर हमला करना शुरू कर दिया क्योंकि वो उससे नाराज़ था, क्योंकि उसने अपने पेरेंट्स को बता दिया था कि सैफ ने अपने रिपोर्ट कार्ड में हेराफेरी की है, इसलिए उसने उसे बहुत बुरी तरह मारा और इसलिए भी मारा कि उसकी मौत के बाद वो अकेला ही जायदाद का वारिस बनता। अपनी बहन को मारने के बाद वो आराम से बैठकर अपने पेरेंट्स के आने का इंतज़ार करने लगा।
फिर करीब छः बजे उसकी माँ घर आई, उस पर भी उसने तुरंत ही अटैक किया और उसको वहीं पर मार दिया। तभी उनकी आंट एमिली जो अपने बेटे को लेकर इनको विज़िट करने आई थी, वो वहाँ पर आई। उसने खिड़की से झांका और पाया कि वहाँ पर कोई बैठा हुआ है। सच में ही वहाँ पर कोई बैठा हुआ था और वो था सैफ। वो अपने पिता के इंतज़ार में वहाँ पर बैठा हुआ था। फिर सात बजे टेडी घर में घुसा और तुरंत ही उसको भी मार दिया गया। उसके बाद सैफ ने बाथरूम में जाकर शावर लिया, अपने खून के सारे निशान मिटाए। उसके बाद वो हॉल में गया और उसके बाद उसने वो सब रेसिस्ट बातें लिखी वॉल पर, जो कि पुलिस को बाद में लिखी हुई मिली थी। बाद में पुलिस ने ठीक से जांच कराई कि उसके कपड़ों पर जो ब्लू पेंट मिला था और ये जो ब्लू पेंट वॉल पर मिला है ये सेम है या नहीं, और वो एग्जैक्ट मैच साबित हुआ। उसने बाहर निकलकर नहा धोकर मर्डर सीन को स्टेज किया, सारी चीज़ें फैलाई अपने माँ बाप के पर्स से, ब्रीफ केस से निकाल कर ये सारा कुछ लिखा और आराम से बेसबॉल बैट और नाइफ़ लेकर वहाँ से चला गया। उसने वो स्प्रे पेंट का कैन, अपने शूज़, बेसबॉल बैट और नाइफ्स वगैरह कहीं पर फेंक दिए, जो कि आज तक पुलिस को रिकवर नहीं हुए, वो कभी भी वापस नहीं मिले। उसके बाद वो आराम से अपने फ्रेंड सैम के साथ घूमने फिरने चला गया, जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। ऐसा माना जाता है कि उसने अपने पेरेंट्स का सारा पैसा ऐंठने के लिए उनको मारा था। इसके साथ ही वो उनसे नाराज़ भी था, क्योंकि वो उसे धमकी देते थे कि हम तुम्हें बेदखल कर देंगे, तुम्हारी कार छीन लेंगे। इसकी गर्लफ्रेंड के साथ उन्होंने इसका ब्रेकअप करा दिया था। साथ ही उसको म्यूज़िक करने के लिए लोग मना करते थे, कहते थे कि पढ़ाई करो, तो इस तरह की बातों से बहुत ज़्यादा नाराज़ था। ट्वेंटियथ ऑफ मई 2004 को इसके केस का फैसला सुनाया गया। कोर्ट ने कहा कि इसको गिल्टी पाया जाता है तीनों मर्डर्स के लिए, और जब इसको ये पता चला कोर्ट में, जब इसने ये सब सुना तो वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो गया। साफ देखा जा सकता था उसके चेहरे पर कि उसको कितना ज़्यादा धक्का पहुंचा है ये सुनकर कि उसको मर्डर के लिए गिल्टी पाया गया है। उसे लग रहा था कि मैं ये सब करके निकल जाऊंगा आराम से। सैफ से मिलने एक साइकेट्रिस्ट भी आया था। उसने ये पता लगाने की कोशिश की थी कि इसकी जो मेंटालिटी है वो ठीक है या नहीं है, कहीं उसको कोई मेंटल इलनेस तो नहीं है, लेकिन वो बिल्कुल फिट था, उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। एटीन्थ ऑफ सितंबर 2004 को उसकी बर्थडे के सिर्फ एक दिन के बाद उसको सज़ा सुनाई गई। उसको तीन उम्र कैद की सज़ाएं सुनाई गईं, उसमें पैरोल की कोई भी गुंजाइश नहीं थी।
I think justice has been done, but it would have been easier to accept if it were a different person. It's just so hard.
उसे गोल्डबर्ग जेल में रखा गया है और अभी भी वो यही कहता है कि मैं इनोसेंट हूँ और मैंने कोई भी क्राइम नहीं किया है। इनका फैमिली होम नवंबर 2005 में seven lakh twenty thousand dollar में बेच दिया गया। वहाँ पर रहने वाले ओनर कहते हैं कि हमें इस प्रॉपर्टी में कोई परेशानी नहीं है, यहाँ पे हमें पॉजिटिव वाइब्स आती हैं और हमको कोई भी दिक्कत यहाँ पर रहने में नहीं होती है।
आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये कहानी आपको कैसी लगी और ये कहानी भी थोड़ी सी लंबी हो गई है, इसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ। और ये कहानी मैं अब दो पार्ट्स में पोस्ट कर रही हूँ तो आप लोग मुझे बताइएगा कि आपको ये मेरा आइडिया कैसा लगा, मुझे दो पार्ट्स में पोस्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो ये आप लोग मुझे अपने कमेंट्स में लिखिए ताकि मैं आगे से अपनी जो कहानी है वो दो पार्ट्स में पोस्ट करूँ या ना करूँ, इसका डिसीज़न ले सकूँ। अदनान अहमद जी ने मेरे वीडियो पर कमेंट किया था जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। Adnan Ahmed ji thank you so much for such a beautiful comment. So thank you so much for watching my channel. आप लोग बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी स्टोरीज़ के सारे नोटिफिकेशंस आपके पास जा सकें और आप कोई भी स्टोरी मिस ना करें। बाहर बहुत ज़्यादा बिजली कड़क रही है, शायद आपको इस रिकॉर्डिंग में उसकी आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी क्योंकि मुझे सुनाई दे रही है। तो thank you so much for listening to my stories. Thank you so much.